What the tech is going on friends, मेरा नाम है विक IndiCoder की तरफ से और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों अगर हम लोग प्रीमियम स्मार्टफोन के बारे में बात करें देन तीन ब्रांड मेजर रोल यहाँ पर प्ले करते हैं। एक है एप्पल, दूसरा है सैमसंग और तीसरा है OnePlus। अब इनमें से सबसे अफोर्डेबल है OnePlus, जो कि एक चाइनीज ब्रांड है। Now don't get me wrong, इस वीडियो में मैं बिल्कुल भी चाइना नॉन चाइना इस सेगमेंट को लेकर बात नहीं करने वाला, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस वीडियो में मैं दो चीज़ों को लेकर बात करने वाला हूँ कि क्या Asus को 50,000 रुपीज में खरीदना चाहिए, is Asus a good option in the premium segment? और दूसरा है कि Asus खुद इस फोन को एक गेमिंग सेंट्रिक स्मार्टफोन की तरफ से मार्केटिंग कर रहा है, तो क्या एक नॉन गेमर इस स्मार्टफोन को यूज कर सकते हैं? क्या आप डे टू डे यूजेज के लिए ये फोन परचेस कर सकते हैं? ये सब कुछ बताऊंगा, लेकिन उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर चैनल पे नए आए तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर पहले से ही कर दिया है then thank you. So you got a badass looking box. इसको ओपन करेंगे देन आपको एक छोटा सा कंटेनर मिल जाएगा और उसके नीचे आपको प्लास्टिक के अंदर छुपा हुआ मिलेगा द स्मार्टफोन इटसेल्फ। और इसको बाहर निकालते ही आप फील करोगे कि इट्स डिफरेंट। वो कंटेनर के अंदर आपको मिल जाएगा इसका एक हार्ड केस और उसके साथ कुछ ROG स्टिकर्स। इसके बाद आपको मिल जाएगा एक पावर ब्रिक जो कि 30 वाट का आउटपुट देता है और आखिर में डेफिनेटली एक टाइप सी केबल और हाँ साथ में एक टाइप सी टू 3.5 मिलीमीटर अडेप्टर। तो सबसे पहले ही मैं बता देता हूँ कि गाइस ये दूसरे किसी भी स्मार्टफोन जैसा नहीं दिखता है ROG 2 को छोड़ के। अगर आप किसी भी स्मार्टफोन को आज के मार्केट में उठा लेंगे देन डिजाइन में काफी सिमिलैरिटीज आपको नजर आएगी, but when it comes to ROG phones they look completely different. आपको कंप्लीटली एक अलग ही अंदाज यहाँ पर मिलेगा। लोग दूर से देखेंगे, इवन मेरे रिलेटिव्स ने भी देखा था और बोला था कि ये कौन सा फोन है। It really looks nice. और अगर बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करो then it's a solid build phone, बहुत ही बहुत ही प्रीमियम, मतलब होल्ड करने के साथ ही आप इस इसकी प्रीमियमनेस को फील कर पाओगे। तो build quality is absolutely great. Front और रियर साइड में दोनों में ही आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाती है। एंड मैं फिर से बोलता हूँ it's a really solid build phone, but ये बहुत ही एक भारी फ़ोन है। मैं एग्जैक्टली वेट नहीं जानता, मैं ऊपर टेक्स्ट में डाल दूंगा, बट ये बहुत ही बहुत ही भारी, मतलब दूसरे फ़ोन्स के कंपैरिजन में बहुत ही भारी है। मैंने फर्स्ट टाइम जब पोको एक्स टू यूज़ किया था मुझे ये फ़ोन भी भारी लग रहा था and it definitely feel heavier than this one. तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अब इसी के लिए गाइज मुझे नहीं लगता कि आप इसको एक हाथ से यूज़ कर पाओगे, तो दोनों ही हाथों का आपको इस्तेमाल करना होगा डिस्प्ले को रीच करने के लिए। And coming to the display, इसमें आपको मिलता है 6.59 इंच का AMOLED display and the colours are really good, vibrant. बहुत ही मुझे अच्छा लगा था, लेकिन हल्का सा यहाँ पर कलर शिफ्ट हो जाता है जब आप इसको थोड़ा सा लेफ्ट और राइट में टिल्ट करोगे। लेकिन अगर मैं ब्राइटनेस के बारे में बात करूँ then it's very very good. मतलब आप ब्राइटेस्ट डे में भी बहुत ही क्लियरली डिस्प्ले को देख पाओगे, उस मामले में ये डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है। एंड यस, यहाँ पर आपको मिलता है 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, जो कि मतलब चीज़ों को बिल्कुल स्मूथ बना देता है। अब मैंने पहले भी पोको एक्स टू यूज़ किया है जहाँ पर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट था, तो मुझे ह्यूज डिफरेंस नोटिस नहीं आया। लेकिन अगर आप एक 60 से 140 हर्ट्ज डिस्प्ले में जाते हो आपको डेफिनेटली वो चीज़ नजर आएगी। It really feels smooth. अब यहाँ पर आपको दिया गया है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि मुझे लगता है बहुत ही एक्यूरेटली काम करता है। It's really fast and really responsive. अब कुछ चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जैसे कि इसमें आपको मिलता है कैरियर एग्रीगेशन, और मुझे कभी भी नेटवर्क ड्रॉपिंग इशू नहीं हुई, मैं कॉलिंग बहुत ही अच्छे तरीके से ले पा रहा था। और यहाँ पर आपको चार वाईफाई एंटेना दिया गया है और वाईफाई रिसेप्शन भी बहुत ही अच्छा था। ड्यूरिंग PUBG कभी भी मुझे पिंग लॉस नहीं हुआ, वाईफाई बहुत ही अच्छे तरीके से ये कैप्चर करता है। और हाँ, ईयरपीस बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, आप बेफिक्र होकर बात कर सकते हो। और अगर मैं इसके स्पीकर्स के बारे में बात करूँ देन यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर्स दिया गया है, और मैंने आज तक कभी भी इतना बेहतर स्पीकर मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया किसी भी स्मार्टफोन में। It really really feels good, बहुत ही लाउड है। एंड आप सरप्राइज हो जाओगे सुन के कि यहाँ पर आपको एक बेस भी मिलता है। So yes, you get also bass in in this speakers. तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और इसके और एक एडवांटेज ये है कि आप विदाउट ईयरफोन भी गेमिंग इसमें कर पाओगे, बिकॉज इसके स्पीकर्स इतने ही अच्छे तरीके से बने हुए हैं कि आप इजीली लेफ्ट और राइट में एक, um, डिस्टिंक्शन कर पाओगे कि एनिमीज कहाँ से आ रहे हैं। That's a really good point. और हाँ, जब, um, इसके बारे में बात ही कर रहे हैं then yes, no 3.5 millimetre headphone jack this time, लेकिन आपको साइड में एक, um, टाइप सी पोर्ट दिया गया है जहाँ पर आप वो डोंगल यूज़ करके इसको इस्तेमाल कर पाओगे। और I really didn't miss the 3.5 millimeter jack because thanks to Asus कि उन्होंने वो इंक्लूड कर दिया है बॉक्स में, तो मुझे नहीं लगता आपको प्रॉब्लम होगी। और क्योंकि यहाँ पर आपको दो यूएसबी पोर्ट्स मिलते हैं तो आप एक साथ चार्ज और गाना भी सुन पाओगे या फिर गेमिंग कर पाओगे। अब बात करते हैं गेमिंग के बारे में, तो मुझे नहीं लगता इसके लिए बात करने की ज़रूरत है। बेस्ट गेमिंग एंड्रॉयड स्मार्टफोन यही है। आप इजीली कोई भी गेम स्मूथ सेटिंग में खेल सकते हो, घंटे के बाद घंटे खेल सकते हो, ये लैग नहीं होता है। अब यहाँ पर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 865 प्लस चिपसेट, साथ में आठ G B D D R five RAM and one twenty eight G B U F S three point one storage. Read and write speed बहुत ही बहुत ही मक्खन आपको मिलेगी, बिल्कुल स्मूथेस्ट परफॉर्मेंस गाइस, एकदम मतलब मक्खन परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर मिलेगी। फास्टेस्ट एंड्रॉइड स्मार्टफोन सब बोलते हैं, आई डोंट नो फास्टेस्ट है या नहीं, लेकिन मेरे लिए तो बहुत ही फास्ट था। बहुत ही गजब आपको एक्सपीरियंस मिलेगी, परफॉर्मेंस बस एब्सोल्युटली ब्रीज। और छोटे छोटे जो इंप्रूवमेंट्स यहाँ पर किया गया है, जैसे कि इसका वाइब्रेशन मोटर बहुत ही अच्छी तरीके से एक हैप्टिक फीडबैक आपको देता है, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है टाइप करने वक्त और ओवरऑल टास्क के वक्त। और दोस्तों यहाँ पर जो मतलब सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही रिफ्रेश्ड एक यूआई है, जेन यूआई आपको दिया गया है, बहुत ही अंडररेटेड है इन माय ओपिनियन। बहुत ही मतलब एक रिफ्रेश्ड यूआई है, आपको ऑलमोस्ट नो ब्लोटवेयर ही यहाँ पर मिलेंगे।
बिल्कुल close to stock Android experience, साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स में कस्टमाइजेशन का भी ऑप्शन दिया गया है। ओवरऑल बहुत ही एक अच्छा पैकेज है फॉर परफॉर्मेंस। अब कैमरास के बारे में बात करें देन प्राइमरी है Sony I M X six eight six sensor, साथ में तेरह मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस और पांच मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा। और डे लाइट में ये काफ़ी अच्छी फोटोज खींच लेता है, बट मुझे लगा कि ये like out of the world कुछ नहीं है। They are really good but like flagship level camera मुझे यहाँ पर नहीं लगा, ये मैं बोलूँगा, but they are very good pictures. और अगर मैं फ्रंट के बारे में बात करूँ देन फ्रंट में आपको मिलता है 24 मेगापिक्सल का सेंसर और मुझे लगता है कि फ्रंट कैमरा में अभी भी इंप्रूवमेंट होने की ज़रूरत है। स्किन टोन थोड़े से अजीब लगता है, आई थिंक अभी भी इसमें थोड़ा बहुत प्रोसेसिंग की ज़रूरत है। एच डी आर में कभी कभी स्ट्रगल करता है, ऑल दो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बहुत ही केपेबल है। तो देखते हैं Asus कोई अपडेट रोल आउट करता है या नहीं। अब बात करते हैं इसके बैटरी के बारे में, तो 6000 मिली एम्प आवर का बैटरी दिया गया है एंड मुझे सीरियसली लगा था कि बिकॉज इसमें 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है तो उतना शायद 6000 मिली एम्प आवर जितना नहीं मिलेगा, लेकिन गिवन एनी सिनेरियो गाइस आप इजीली यहाँ पर 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम निकाल सकते हो। इवन मैंने इसमें एक घंटा गेमिंग किया था, फिर भी फिर भी मुझे इतनी बेहतर स्क्रीन ऑन टाइम मिल रही थी। मतलब अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो आपका दो दिन से ऊपर भी इसके इससे निकल जा सकता है। मतलब बहुत ही बहुत ही सॉलिड बैटरी लाइफ Asus ने यहाँ पर दिया है और ये अराउंड आपका डेढ़ घंटे के अंदर ही फुल चार्ज कर लेगा जो चार्जर आपको दिया गया है। लेकिन गाइज एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि इस फोन में मुझे थोड़ा सा ओवर हीटिंग इशू लगा। टोटल रेयर पैनल में नहीं, साइड में जो साइड्स है वो थोड़ा सा मुझे लगा कि ज़्यादा हीट होता है ड्यूरिंग एक्सटेंसिव टास्क, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि साइड जो पैनल है वो थोड़ा सा हीट हो जाता है। तो गाइस अब फाइनल कंक्लूजन कि क्या आपको ये स्मार्टफोन लेना चाहिए या नहीं, तो मैं आपको बोल देता हूँ कि इसमें मुझे बस एक ही मेजर कॉन लगा, वो है इसका वेट। मतलब थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा अडेप्ट होने में, it's really a heavy phone. लेकिन उसको छोड़ के 3.5 मिलीमीटर वाला वो जो पॉइंट है वो मेरे लिए बिल्कुल भी और कॉन नहीं रहा, बिकॉज आपको वो छोटा सा अडेप्टर दिया गया है और जो ओवर हीटिंग है वो उतना कुछ मतलब ज़्यादा भी परेशानी की बात नहीं है। और मुझे लगता है पचास हज़ार रुपीज़ के लिए बहुत ही बहुत ही एक अच्छा स्मार्टफोन है। हाँ, अगर आप कंपैटिबिलिटी के बारे में देखो देन OnePlus 8 आपके पैसे बचा देंगे और ऑलमोस्ट शायद सेम परफॉर्मेंस भी दे देंगे, बट मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इसकी बैटरी लाइफ उससे बहुत ही बेटर होने वाली है और ये आप पकड़ के भी ज़्यादा प्रीमियम फील करोगे। और मतलब आप स्टैंड आउट करोगे मार्केट में बिकॉज ये दूसरे किसी भी फ़ोन जैसा नहीं लगता है। तो गाइस आपको कैसा लगता है डेफिनेटली कमेंट करके बताइए। बहुत ही एक अच्छे नॉन चाइनीज ऑप्शन है which is a really good thing. तो मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आता है डेफिनेटली लाइक कीजिए, कैसा लगा कमेंट करना ना भूलिए। तो आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, एंड पीस।